दोस्तो नमस्कार आदाब सच्रीयकाल नियूज क्लिक की इस खास प्रस्तुती में आपका स्वागत है दोस्तो हम एक बहुत बड़े विशाद के दौर में हैं मैं विशाद इसलिए कह रहा हूं कि ये रास्ट्री शर्म की बात है ये रास्ट्री विशाद है दोस्तो बहले ही ये दिल्ली के एक इलाके में ये घटना घटी है ये उत्तरपूर्वी का इलाका है जाफराबाद का केवल नाम आया है लेकिन दोस्तो ये केवल जाफराबाद तक सिमित नहीं है देश की राजधानी में जिस वक्त अमेरिका की रास्टपती डोनाल्ड ट्रम्प की भारत त्यात्रा की पूरी की पूरी तैयारी हो चुकी है जिस वक्त वो सोमवार को अहमदाबाद एरपोर्ट पर उतरने वाले हैं उसके चंद घंटे पहले संडे यानि रविवार की रात से ही शाम से ही एक अजीब तरह का महौल बनना शुरू हो गया जाफराबाद के इलाके में और हालात ये हो गए कि जब राष्टरपती डोनाल्ड ट्रम्प जो भारत के मेहमान है जो भारत के प्रधानमंत्री भारत की सरकार द्वारामंत्रित हैं ये अलग बात है कि उनका स्वागत के लिए एक कमेटी प्राइवेट बन गई थी जो गैर सरकारी कमेटी है उस दर्म्यान देश की राजधानी में ये गटना गटती है उपद्रो, आगजनी, लूट, हत्या का ऐसा लावा फूटता है, हिंसा का ऐसा तांड़ो शुरू होता है जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती थी हमने दिल्ली बरसों से देखी है, लेकिन 84 के बाद ऐसे हालात दिल्ली के शायद ही किसी ने देखे हूँ और जो हालात पैदा हुए दोस्तों, वो इस वक्त उत्तर पूर्वी दिल्ली के जाफराबाद, गोकुलपूरी, चांदबाग, मौजपूर, यमुना विहार, भजनपूरा, कबीर नगर, नूरे इलाही और शीव विहार जैसे इलाकों में फैल चुके हैं बड़े बड़े जो दिल्ली के देश के जो पुलीस ऑफिसर्स हैं, रीटाइड ऑफिसर्स हैं, एक्सपर्ड्स हैं, उनका मानना है दंगों को होने से रोकना पुलीस के बश्च में नहीं है लेकिन दंगों का जारी रहना, हिंसा का जारी रहना पुलिस चाहे, प्रशासन चाहे तो किसी भी दंगे को 24 घंटे के अंदर कंट्रोल कर सकती है हम भले ही योरोप के देशों की तरह पुलिस भले ट्रेंड न कर पाए हो अभी लेकिन भारत की पुलिस की भी इतनी शामता है कि अगर पुलिस चाहे तो 24 घंटे के अंदर दंगों को रोका जा सकता है ये देश के टाप पुलिस आफिसर्स, टाप एक्सपर्ट्स का ये निस्गर्थ है लेकिन ये अनवरत जारी है संडे की रात से लेकर और इन पंक्तियों के बोले जाने तक जब मैं आपके सामने रूबरू हूँ तब भी हिंसा चालू है दिल्ली में, देश की राजधानी में जब डोनल्ड ट्रम अब रात को आज रवाना हो रहे हैं मंगलवार की उस वक तक अब तक एक हेट कांस्टेबल सहित दिल्ली पुलिस के साथ लोगों के मारे जाने की पुक्ता ख़वर है कितने लोग घायल हैं अस्पतालों में कितने लोगों को इलाज मिल रहा है, कितने लोगों को नहीं मिल रहा है ये अभी कोई नहीं बता पा रहा है ठीक ठीक संख्या नहीं बताई जा रही है इसलिए कहा जा सकता है कि जिस हालात में इंजर्ड घायल लोगों को रखा गया है और कई तो ऐसे भी वीडियो सामने आये हैं दोस्तों कि घायलों को भी पुलिस पीटे जा रही है और उनसे तरह तरह के सो काल्ड रास्टरवादी नारे लगाने को कह रही है या वो पुलिस है वो प्राइवेट मिलिसिया है इसकी पुष्टी इसकी पुखता जाच अभी तक नहीं की जा सकी है दोस्तों आये हम सिल सिलेवार आपको बताते हैं इन तमाम घटनाक्रमों के बारे में पहली बात दोस्तों कि 40-45 दिनों से उस इलाके में जिसे आप जाफराबद कहते हैं देश की राज़ानी का उत्तर पूरवी इलाका है वहाँ 40-45 दिनों से धरना चल रहा था C.E.A. के खिलाब, N.R.C. के खिलाब, N.P.R. के खिलाब इस धरने में महिलाएं पुरुस बच्चे सभी बैठते थे शाहिनबाद की तरज पर कोई परिशानी किसी को नहीं थी शांति पूर्ण धरना चल रहा था कभी 40-45 दिनों के दरान कुछ भी ऐसा नहीं हुआ लेकिन अजीब संजोग है मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगा कि ये प्रियोग है लेकिन ये संजोग है, प्रियोग है या एक एक तैयारी का अंजाम है आप ये देखिए कि संडे की शाम को अचानक कुछ होता है फिर मंडे को धमकी दी जाती है बलकि धमकी इसके पहले दी गई थी कि अगर डोनल्ड ट्रम्प के जाने के बाद ततकाल ये धरना खतम नहीं होता है एक और धरने की बात थी कि अगर ये खतम नहीं किया जाता है तो पुलिस के ACP रैंक के एक आफिसर के सामने भारती जनता पार्टी के मेंबर मवजूदा अभिधान सबाज जो चुनाव हाल में हुआ था उसमें पराजित प्रत्याश्री कपिल मिश्रा धमकी देते हैं कि अगर ये सब कुछ सेटिल नहीं हुआ इसको हटाया नहीं गया तो हम पुलिस की भी नहीं सुनेंगे और हम अपनी तरफ से स्वतंत्र होंगे कुछ भी करने के लिए CCB साव हमारे सामने खड़े हैं मैं आप सब के भीहाफ से ये बात कह रहा हूँ में डुबो देता है दिल्ली क्या पूरे देश को और वो क्या होता है आग लगाई जाती है पीटा जाना सुरू किया जाता है लोगों को पत्थर चलाए जाने शुरू किये जाते हैं और जाहिर है जब एक तरफ से सुरू होगा तो दूसरी तरफ से भी हिंसा प्रति हिंसा का ये दौर चलेगा पत्थरबाजी दोनों तरफ से होने लगती है पुलिस वहम पत्थरबाजों के गैंग में शामिल हो जाती है कई तस्वीरें ऐसी आई हैं जब पुलिस के पास भी पत्थर हैं कुल मिलाकर होता ये है कि पहले जो धरना संबाद की मांग को लेकर था कि सरकार उनसे डायलाप करे सरकार उनसे बादचीत करे सी एक मुद्दे पर वो संबाद बनाम हमले में तब्दील हो जाता है हमें एक बात दोस्तों नहीं समझ में आती है कि संबाद या किसी ग्रिवैंस को किसी अपनी मांग को पूरा करने के लिए अगर कोई शांतिपोर धरना चल रहा है तो दूसरी तरब से किसी को अगर आना चाहिए उस धरने के खतम करने के लिए तो वो सरकार हो सकती थी वो प्रशासन हो सकता था लेकिन सरकार और शासन के लोग नहीं आते आता कौन है प्राइवेट मिलिशिया पुलिस या फिर ऐसे लोग जो अलग अलग धंके संगठनों के नाम पर गोल बंद हैं लेकिन जिनकी कमान एक खास जगह ही है एक खास सियासी मंच से ही है एक खास सियासी तंजीम से ही है और मुझे कहने में कोई हर्ज नहीं है कि इसको आगनाईज करने वाले लोगों में भारती जनता पार्टी के उन स्वनाम धन्य जो नेता हैं जो उमिदवार रहे हैं उनका नाम आ रहा है और वो इस बात से इंकार नहीं कर सकते हमारा ये कहना है और ये दिल्ली के तमाम नागरिकों की तरफ से भी आवाज उट रही है जो संजीदा नागरिक हैं कि कपिल मिश्रा को अगर समय रहते गिरफ्तार कर लिया गया होता उनको अगर ही रासत में ले लिया गया होता तो सायद जिस तरह का मास मोब बन्तित करता है